दोस्तों नमस्कार, आपके अपने YouTube channel Baaten Sahitya Ki पर आप सभी का एक बार पुनः हार्दिक स्वागत। मित्रों, 1946 ईस्वी में प्रकाशित रामवृक्ष बेनीपुरी के रेखाचित्र संकलन माटी की मूरतें से कुल दो रेखाचित्रों की चर्चा हम पिछले वीडियोज में कर चुके हैं, रजिया और बलदेव सिंह। मित्रों, आंचलिक सांस्कृतिक विषयक दृष्टिकोण से बेनीपुरी जी की माटी की मूरतें एक, एक सर्वश्रेष्ठ रेखाचित्र संग्रह है। लेखक की अपनी मिट्टी और अपने गांव के प्रति जो आसक्ति है वह इस संग्रह के चरित्रों के माध्यम से व्यक्त होती है। इस संग्रह के सभी पात्र ग्रामीण अंचल के हैं और उनकी ग्रामीण विशेषताएं न केवल ग्राम्य संस्कृति को प्रदर्शित करती हैं, वरन उन्हें राष्ट्रीय और मानवीय सांस्कृतिक परंपराओं को एक कड़ी के रूप में एक दूसरे से जोड़कर एक सांस्कृतिक इतिहास को प्रस्तुत करती हैं। इस संग्रह में लेखक ने ग्रामीण पात्रों के जीवन, रहन-सहन, आचार विचार, संस्कार, आकांक्षा आदि को विषय के रूप में अपनाया है। इसमें लेखक एक उत्कृष्ट ग्राम्य चित्रकार के रूप में हमारे सम्मुख प्रस्तुत होता है। इस प्रकार माटी की मूर्तें संग्रह के रेखाचित्र आंचलिक सांस्कृतिक विषय से संबंधित हैं। माटी की मूर्तें का रजिया शीर्षक रेखाचित्र में रजिया के रूप में बचपन में उत्पन्न हो जाने वाले सहज आकर्षण का जीवन पर्यंत निखरता चलने वाला बहुरंगी चित्र यह स्पष्ट कर देता है कि व्यक्ति ने जितनी सीमा रेखाएं खींची हैं, जैसे धर्म की, जाति की, परिवार की, राष्ट्रीयता की, मानवीयता, उन सबको लांघ कर अपना मार्ग बना ही लेती है और अमर बेल की तरह ताउम्र जीवन पर छाई रहती है। बलदेव सिंह शब्द चित्र में मिट्टी की पुकार पर अपने प्राणों की परवाह किए बिना बलदेव सिंह सरीखे पहलवान भी अपने सोने से शरीर को मिट्टी में मिलाने की आन पर डटे हुए अपना सर्वस्व अर्पित कर बैठते हैं। सरजू भैया में सरजू भैया एक ग्रामीण सदगृहस्थ होते हुए भी दूसरों के काम आने के लिए ही बने हैं। उन जैसा एक ही आदमी पाकर एक गांव सेवा कार्य के लिए निश्चिंत हो सकता है। मित्रों, सरजू भैया एक समस्या परक रेखा चित्र है जिसमें सूद की समस्या को दर्शाया गया है। आइए मित्रों, चलते हैं रामवृक्ष बेनीपुरी जी के संकलन माटी की मूर्ति से तीसरे रेखा चित्र सरजू भैया की ओर और उसे पढ़कर समझने का प्रयत्न करते हैं। सरजू मैया नहीं, सरजू भैया। यह हमारे गांवों की विशेषता है कि कभी-कभी मर्द गंगा, यमुना या सरजू हो जाते हैं। इस बारे में औरतें ही सौभाग्यशालिनी हैं। प्रायः उनके नामों में ऐसे अनर्थ नहीं होते। हाँ, तो सरजू भैया मेरे घर से सटा हुआ जो एक घर है, एक तरफ दो खपड़ेल मकान, एक तरफ मिट्टी की दीवार पर फूस के छप्पर, एक तरफ टट्टी के दो झोंपड़े, एक तरफ मकान नहीं सिर्फ टट्टी खड़ा कर छोटा सा आंगन निकाला हुआ, उसी घर के सौभाग्यशाली मालिक हैं हमारे सरजू भैया। सरजू भैया को कोई छोटा भाई नहीं रहा।
और मैंने प्रथम संतान के रूप में ही अपनी मां की गोद भरी। अतः हम दोनों ने परस्पर एक नाता जोड़ लिया है। वह मेरे बड़े भाई हैं, मैं उनका छोटा भाई। गांव के सबसे लंबे और दुबले आदमियों में सरजू भैया की गिनती हो सकती है। रंग सांवला, बगुले सी बड़ी बड़ी टांगें, चिंपांजी की तरह बड़ी बड़ी बाहें, कमर में धोती पहने, कंधे पर अंगोछी डाले जब वह खड़े होते हैं, आप उनकी पसलियों की हड्डियां गिन लीजिए। नाक खड़ी लंबी, भवें सघन, बड़ी बड़ी आंखें कोटरों में धंसी, गाल पिचके, अंग अंग की शिराएं उभरी। कभी कभी मालूम होता मानो ये नसें नहीं, उनके शरीर को किसी ने पतली डोरों से जकड़ रखा है। ऊपर की तस्वीर निस्संदेह किसी भुखमरे मनहूस आदमी की मालूम होती है, किंतु क्या बात ऐसी है? सरजू भैया मेरे गांव के चंद जिंदादिल लोगों में से एक हैं। बड़े मिलनसार, मजाकिया और हंसोड़। वह दिल खोलकर जब हंसते हैं, शरीर भर में जो सबसे छोटी चीजें उन्हें मिली हैं, वे उनके पंक्तिबद्ध छोटे छोटे दांत तब बेतहाशा चमक पड़ते हैं। अंग अंग हिलने डुलने लगते हैं, जैसे हर अंग हंस रहा हो। और सरजू भैया के पास इतनी संपत्ति है कि वह खुद या अपने परिवार का ही पेट नहीं भर सकते, बल्कि आगत अतिथि की सेवा पूजा भी मजे में कर सकते हैं। तो फिर यह हड्डियों का ढांचा क्यों? मैं जवाब में एक पुरानी कहावत पेश करूंगा, काजी जी दुबले क्यों? शहर के अंदेशे से। मित्रों, इस कहावत का अर्थ है अपनी चिंता न करके दूसरों की चिंता करना। हाँ, सरजू भैया की यह जो हालत है वह अपने कारण नहीं, दूसरों के चलते। पराये उपकार के चलते उन्होंने न सिर्फ अपना शरीर सुखा लिया है, बल्कि अपनी संपत्ति की भी कुछ कम हानि नहीं की है। उनके पिता जो गुमास्ता जी कहलाते थे, मेरे गांव के अच्छे किसानों में से थे। चौपाल, साफ सुंदर उनका मकान और अच्छा खासा बैठक खाना था, जहां आज सरजू भैया की यह राम मड़ैया है। खेती बाड़ी तो थी ही, रुपए और गल्ले का अच्छा लेन देन था। परिवार भी बड़ा और खर्चीला नहीं था, लेकिन उनके मरते ही सरजू भैया ने लेन देन चौपट किया, बाढ़ ने खेती बर्बाद की और भूकंप ने घर का सत्यानाश किया। उनका लेन देन इतना अच्छा था कि वह शायद खेती को भी संभाल देता, घर भी खड़ा कर सकता था, किंतु सरजू भैया और लेन देन, लेन देन जिसे नग्न शब्दों में सूदखोरी कहिए, चाहता है आदमी आदमीपन को खो दे, वह जोंक खटमल नहीं चीलर बन जाए। मित्रों, चीलर अर्थात गंदगी या पसीने से उत्पन्न जुएं, जो चमजुएं भी कहलाती हैं। काली जोंक और लाल खटमल का स्वतंत्र अस्तित्व है।
हम उनका खून चूसना महसूस करते हैं, हम उनमें अपना खून प्रत्यक्ष पाते और देखते हैं। लेकिन चीलर गंदे कपड़े में उन्हीं सा काला कुचैला रंग लिए वह चुपचाप पड़ा रहता है और हमारे खून को यूँ धीरे धीरे चूसता है और तुरंत उसे अपने रंग में बदल देता है कि उसका चूसना हम जल्द अनुभव नहीं कर पाते। और अनुभव करते भी हैं तो जरा सी सुगबुगी या ज्यादा से ज्यादा चुनचुनी मात्र, और अनुभव करके भी उसे पकड़ पाने के लिए तो कोई खुर्दबीन ही चाहिए। मित्रों, खुर्दबीन अर्थात सूक्ष्मदर्शी यंत्र। सरजू भैया चीलर नहीं बन सकते थे। उनके इस लंबे शरीर में जो हृदय मिला है वह शरीर के ही परिमाण से। जो भी दुखिया आया अपनी विपदा बताई, उसे देवता सा दे दिया और वसूलने के समय जब वह आँखों में आँसू लाकर गिड़गिड़ाया तो देवता ही की तरह पसीज गए। सूद कौन कहे, कुछ ही दिनों में मूलधन भी शून्य में परिणत हो गया। उल्टे अब वह खुद हथफेर में व्यस्त रहते हैं। मित्रों, हथफेर अर्थात थोड़े दिनों के लिए बिना लिखा पढ़ी के लिया दिया हुआ कर्ज या हथ उधार। उल्टे अब वह खुद हथफेर में व्यस्त रहते हैं। बाढ़ और भूकंप ने उनके खेत और घर को बर्बाद किया जरूर, लेकिन सरजू भैया, मेरा यकीन है आज की फटेहाली से बहुत कुछ बचे रहते यदि लेन देन के बाद भी इन दोनों की तरफ ही पूरा ध्यान दिए होते। यह नहीं कि वह जी चुराने वाले या आलसी और बोदा गृहस्थ हैं, नहीं, ही किसके खिलाफ चतुर, फुर्तीला और कामकाजू आदमी हैं। लेकिन करें तो क्या, उन्हें दूसरे के काम से ही कहाँ फुर्सत मिलती है। गंगा भाई के घर में बच्चा बीमार है, वैद्य को बुलाने कौन जाएगा? सरजू भैया। हृदय को बाजार से कोई सौदा सुलफ लाना है, वह किसे भेजे? सरजू भैया को। खबर आई है रामकुमार के मामा जी अपने गाँव में सख्त बीमार हैं, उनकी खोज खबर कौन लाए? सरजू भैया से बढ़कर कौन दूसरा धावन होगा? मित्रों, धावन अर्थात चिट्ठी या संदेश पहुँचाने वाला, हरकारा या दूत। परमेश्वर को एक रजिस्ट्री करानी है, शिनाख्त कौन करेगा? सरजू भैया। किसी के घर में शादी ब्याह, यज्ञ जाप हो और सरजू भैया अस्त व्यस्त। किसी की मौत हो जाने पर यदि वह अंधेरी रात में हो तो निश्चय ही कफन खरीदने का जिम्मा सरजू भैया पर रहेगा। यूँ गाँव भर के लोगों का बोझ अपने सिर पर लेकर सरजू भैया ने न केवल अपने खेत और घर को मटियामेट किया है, बल्कि इसी उम्र में अपनी कमर भी झुका ली है। दिन हो या रात, चिलचिलाती दोपहरिया हो या अंधेरी अधरतिया, सरजू भैया के सेवा सदन का दरवाजा हमेशा खुला रहता है। विक्टर ह्यूगो ने अपनी अमर कृति ला मिजरेबल में कहा है।
डॉक्टर का दरवाजा कभी बंद नहीं रहना चाहिए और पादरी का फाटक हमेशा खुला होना चाहिए। सरजू भैया को निस्संदेह इन दोनों का रुतबा अकेले हासिल है। मेरे क्षुद्र विचार से सरजू भैया का व्यक्तित्व अनुकरणीय ही नहीं, वंदनीय, पूजनीय है। जब जब उन्हें देखता हूं, मेरा ज्ञानी मस्तक आपसे आप उनके चरणों में झुक जाता है। लेकिन मेरे मन में सबसे बड़ी चोट लगती है तब जब देखता हूं इस नर रत्न की कद्र कहां तक होगी। बहुत से लोग इन्हें सुधुआ समझकर, सुधुआ अर्थात सीधा साधा समझकर ठगने की चेष्टा करते हैं। यदि यही बात होती तो भी बर्दाश्त की जा सकती, लेकिन यही नहीं, इन्हें जब तक झंझटों में डालने की कोशिश होती और यदि अकस्मात झंझट में पड़ जाते हैं तो उससे निकलने की क्या बात, इनके तड़पने का तमाशा देखने में लोग मजा अनुभव करते हैं। अभी थोड़े दिनों की बात है, एक दिन सरजू भैया मेरे सामने आकर खड़े हुए। मैं कुछ पढ़ रहा था, सिर नीचा किए ही कहा, बैठिए भैया। किंतु भैया बैठेंगे क्या, उनकी तो घिग्गी बंदी है और आंखों से आंसू आ रहे हैं। दोबारा कहने पर भी जब नहीं बैठे तो उनकी ओर नजर उठाई। उनका चेहरा देख दंग रह गया। मैं सन्न, क्या बात है यह? बहुत आश्वासन और आग्रह पर उनकी जीभ हिली। मालूम हुआ उनके घर में एक छोटी सी घटना हो गई है। जैसी घटनाएं अपने ही गांव में मैंने कई बार होते देखी हैं, लेकिन किसी ने उस ओर ध्यान नहीं दिया। यदि जरूरत हुई तो उन्हें सुलझा दिया और यदि किसी ने उसे बढ़ाना चाहा तो लोगों ने उसको डांट दिया। क्यों? क्योंकि वे घटनाएं ऐसे घरों में हुई थीं जिनके पास न सिर्फ लक्ष्मी बल्कि दुर्गा भी हैं, अर्थात पैसे भी और लाठी भी। लेकिन सरजू भैया ने तो लोगों के लिए ही अपनी यह हालत कर रखी है। न वह किसी पर धन का धौंस जमा सकते हैं, न डंडे फटकार सकते हैं। फिर क्यों न उन्हें तड़पाया जाए, रुलाया जाए। मैंने उन्हें आश्वासन दिया, उन्हें धैर्य हुआ, वह चले गए। लेकिन रात भर लोगों की इस कृतघ्नता ने मुझे चैन से सोने न दिया। सुधुआपन से ठगे जाने की एक कहानी। बहुत दिन हुए मैं किसी जरूरत में था और कुछ रुपए के लिए परेशान था। सरजू भैया के पास कुछ रुपए थे। मेरी बेचैनी वह कैसे देखते। वह रुपए ले आए, मैंने खर्च कर दिया, लेकिन आज तक दे नहीं सका। रुपए तो आए, लेकिन एक आया दो का खर्च लेकर। सरजू भैया मांगने का हाल क्या जाने। मैं भी समझता रहा उनके रुपए कहाँ जाते हैं, जरूरत होगी मांगेंगे दे दूंगा। लेकिन अजी उस दिन जो बात उन्होंने सुनाई मैं हक्का बक्का रह गया। इस बीच में उन्हें रुपए की जरूरत हुई।
लेकिन संकोचवश मुझसे नहीं मांगा। एक सूदखोर महाजन के पास गए जो पहले उन्हीं से कर्ज खाता था, लेकिन तरह तरह के कारनामों से अब धन्ना सेठ बन चुका है। उसने झट उन्हें रुपए दे दिए, लेकिन जब चलने लगे कहा, आपके पास रुपए जाएंगे कहाँ, लेकिन कोई सबूत तो चाहिए ही। क्या सबूत? मैं तैयार हूं। सरजू भैया रुपए बांध चुके थे, न उन्हें खोलकर लौटाया जा सकता था और न वह उसकी मांग को नामंजूर कर सकते थे। नहीं, कुछ नहीं, कागज पर सिर्फ निशान बना दीजिए। आपसे बाजाबता, मित्रों बाजाबता अर्थात नियम पूर्वक, आपसे बाजाबता हैंड नोट क्या कराया जाए। और सरजू भैया ने बम भोला की तरह कजरोटे में अंगूठा बोर कर, कजरोटा अर्थात स्याही का पात्र, स्याही की दवात, कजरोटे में अंगूठा बोर कर कागज पर चिपका दिया। मानो किसी आधुनिक अंटोनियो ने किसी कलजुगी शाइलॉक के हाथ में अपने को गिरवी कर दिया। अब वह कहता है, जल्द रुपए दे दो, नहीं तो मैं नालिश कर दूंगा। नालिश अर्थात मुकदमा। और नालिश कितने की करेगा, कौन ठिकाना। सरजू भैया बेचारगी में बोल रहे थे और मैं उनका मुंह आश्चर्य से देख रहा था। आपने ऐसी गलती क्यों कर दी? लेकिन इसके अलावा इसका जवाब वह क्या दे सकते थे कि क्या करूं, रुपए बांध चुका था। सरजू भैया के पांच संतानें हुई, लेकिन बेटियां ही बेटियां। उनकी धर्मपत्नी जो लंबाई में ठीक उनके विपरीत बहुत ही बौनी होने पर भी गुणों में उनकी ही तरह थी, हाल ही में बेटा पाने का अरमान लिए मरी है। कह नहीं सकता इस अरमान ने सरजू भैया को ज्यादा चिंतित किया है या नहीं। वे बेटियों पर ही स्नेह रखते हैं और मेरे घर में जो लड़के मेरे बेटे भतीजे हैं, उनका बचपन तो ज्यादातर उन्हीं के कंधों पर कटा है, लेकिन बेटियां तो अपनी अपनी ससुराल जा बसेंगी। क्या सरजू भैया का यह पुश्तैनी घर खंडहर बनेगा? क्या सरजू भैया की कोई निशानी हमारे पड़ोस को गुलजार न कर सकेगी? यह कल्पना करते ही हमारे परिवार भर में अजीब उदासी छा जाती है। उनकी पत्नी की मृत्यु के बाद मैंने अपनी मौसी को कहते सुना, सरजू बबुआ की उम्र ही कितनी है, यही मेरे बबुआ से चार बरस बड़े हैं, फिर वह शादी क्यों ना करें, क्या वंश डुबो देंगे? और उस दिन देखा मेरी ढीठ रानी सरजू भैया से झगड़ रही है। नहीं, आपको शादी करनी ही पड़ेगी। मैं शादी करूं जिससे शर्मा जी को अर्थात मुझे नई भोजाई से दिन रात चोहले करने का मजा मिले, क्यों ना? मित्रों चोहले अर्थात हंसी मजाक। मुझे देखते सरजू भैया बोल उठे और ठटाकर हंस पड़े। रानी थोड़ी सकुची, फिर हंस पड़ी। मैं दोनों को देखता चुपचाप मुस्कुराता रहा।
मित्रों, इस रेखा चित्र में रामवृक्ष बेनीपुरी ने अपने पारिवारिक भाई सरजू भैया के व्यक्तित्व का चित्रण किया है। सरजू भैया उनके पड़ोस में ही रहते थे। पूरे गांव में सरजू भैया अपनी दिलदारी के लिए प्रसिद्ध थे। उनकी शारीरिक बनावट और वेशभूषा पर बेनीपुरी जी ने लिखा है कि गांव के सबसे लंबे और दुबले आदमियों में सरजू भैया की गिनती हो सकती है। रंग सांवला, बगुले सी बड़ी बड़ी टांगे, चिंपाजी की तरह बड़ी बड़ी बाहें, कमर में धोती पहने, कंधे पर अंगोछी डाले जब वह खड़े होते हैं, आप उनकी पसलियों की हड्डियां गिन लीजिए। नाक खड़ी लंबी, भवें सघन, बड़ी बड़ी आंखें कोटरों में धसी, गाल पिचके, अंग अंग की शिराएं उभरी, कभी कभी मालूम होता मानो ये नसें नहीं, उनके शरीर को किसी ने पतली डोरों से जकड़ रखा है। मित्रों, सरजू भैया के पूर्वज धनवान थे। उनके पिता के द्वारा भी उनको काफी संपत्ति मिली थी, परंतु सरजू भैया अपनी दीनता और सहयोग की भावना के कारण जल्दी ही गरीब हो गए। गांव भर में जब भी कोई समस्या आती तो सबसे पहले सरजू भैया को दौड़ाया जाता। सरजू भैया ऐसे स्वाभिमानी कि अपनी गृहस्थी के कार्य छोड़कर गांव वालों की पहले सहायता करते। बेनीपुरी जी ने उनकी इस समर्पणशीलता पर लिखा है, गंगा भाई के घर में बच्चा बीमार है, वैद्य को बुलाने कौन जाएगा? सरजू भैया। हृदय को बाजार से कोई सौदा सुलफ लाना है, वह किसे भेजे? सरजू भैया को। खबर आई है रामकुमार के मामा जी अपने गांव में सख्त बीमार हैं, उनकी खोज खबर कौन लाए? सरजू भैया से बढ़कर कौन दूसरा धावन होगा? परमेश्वर को एक रजिस्ट्री करानी है, शिनाख्त कौन करेगा? सरजू भैया। किसी के घर में शादी ब्याह यज्ञ जाप हो और सरजू भैया अस्त व्यस्त। इस प्रकार सरजू भैया गांव भर के अनेक काम करने में अपनी गृहस्थी और खेतीबाड़ी को चौपट कर लेते हैं। जो कभी धनवान था अब वह दर दर की ठोकरें खा रहा है। चंद रुपयों की जरूरत के लिए साहूकार के आगे हाथ जोड़ना और उसका मनमाना ब्याज भरना। बेनीपुरी जी ने लिखा है कि जो महाजन कभी सरजू भैया से रुपए लेता था, वही आज उससे रुपए देने के बाद कागज पर अंगूठे का निशान ले लेता है। इतना ही नहीं, इस बात की धमकी देता है कि अगर आपने पैसे नहीं लौटाए तो मैं नालिश कर दूंगा। सरजू भैया की आज हालत खराब है। वो बेनीपुरी जी के पास सिर नीचा किए हुए खड़े हैं और आंखों से आंसू गिर रहे हैं। रामवृक्ष बेनीपुरी जी ने सरजू भैया की सज्जनता का चित्रण कर ये संदेश दिया है कि समाज में जो व्यक्ति अपनी निष्ठा और सहयोग की भावना बनाए रखता है, उसे ही समाज वक्त आने पर ठुकरा देता है। समाज हमेशा पूर्व में की गई सेवा को भूलकर केवल वर्तमान देखता है। एक ईमानदार व्यक्ति चाहे कितनी ही समर्पण भावना भी रखे, परंतु उसे भी नजरअंदाज कर दिया जाता है। सरजू भैया की भी आज वैसी ही हालत है। तो मित्रों, यह था रामवृक्ष बेनीपुरी जी का रेखा चित्र सरजू भैया। आशा है आपको हमारा यह प्रयास पसंद आया होगा।
वीडियो को लाइक करें, अपने मित्रों के साथ साझा करें। पीडीएफ तथा अन्य सहायता के लिए हमसे टेलीग्राम पर जुड़ें, चैनल को सब्सक्राइब करें और भविष्य के सभी वीडियोज की सूचना अपने तक सबसे पहले पहुंचाने के लिए घंटी वाला बटन दबाएं और देखते रहें Baatein sahitya ki. धन्यवाद।